यह आपके सामने prove करना है इन तीनों को आपस में इक दूसरे के equal prove करना है ठीक है तो इसमें कोई ایसा नहीं है कि left side राइट side क्योंकि यहाँ पर तो 3 तो यहाँ पर क्या करना है किसा एक को लेते हैं और उसको simplify करना शुरू कर देते हैं इसमें कोई ऐसे नहीं बोलते हैं कि left hand side है, right hand side है, यह याद रखना, क्योंकि इसमें तीन चीज़ है, ठीक है, हाँ, तो आपस में सब को एक दूसरी के equal प्रूव करना है, तो सबसे पहले मैं इसी को लेता हूँ, सबसे पहले वाले को, तो इसको लिख लेते हैं, one plus ten square a, अपोन में one plus तो one plus ten square a, किसके बरावर रुखता है, second square a, तो sec square a होता है और नीचे, cosec square a, ठीक है, अच्छा, अब देखो, sec square a को आप one upon cos square a लिख सकते होगी नहीं, और cos square a, ऊपर चला जाएगा, sin square a, है ना, रैसी प्रोगोल हो गया ना, देखो, cosec है, cosec है तो ऊपर गया, sec है तो नीचे गया, cosec a equals to one upon sin a होता है, तो ये one upon sin square, तो sin square ऊपर चला गया, ठीक है, तो ये आपका किसके बरावर बन गया, ten square a, बहुत अच्छी बात है, यह दो कोई, यह निकी यह चीज़ तो इसके बरावर आ गई, ठीक है, तो इसको नाम देदो one, अच्छा, अब इसको लेते हैं, देखते हैं इसका क्या हाल चाला है, तो यहाँ पर है आपका one minus ten a, अप उन में one minus coat a, और उसका whole square दे रखा भई, ठीक है, तो यह काम करते हैं, इनको sign coast में बदल लें, इनको sign और coast में बदल लेते हैं, तो देखें, इसको लिख सकता हूँ, one minus sign a, अप उन में को से, और अप उन में one minus को से, sign a, और इस पूरे का square दे रखा है, यह वाला square ना, अच्छा, अब LCM ले लो, अब जब LCM लेंगे तो को से इतर आएगा, तो को से माइनस sign a, अप उन में को से, ठीक है जी, और यह हो जाएगा sign a, माइनस को से, अप उन में sign a, और इस पूरे का square है भई, अच्छा, एक rule आप जानते ही होगे, कि यह दोनों साथ में, और यह साथ में, ठीक है, तो देखते हैं, क्या बनता है यह, तो sign a तो उपर चला गया, इसके साथ, तो sign a, multiply में इसके साथ क्या है, को से, माइनस sign a, और upon में, को से, और multiply में क्या है, sign a, माइनस को से, अच्छा, इस पूरे का whole square है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, जो whole square है, वो बाट रहा हूँ, numerator को भी बाट रहा हूँ, denominator को भी बाट रहा हूँ, तो इसको दिया square, और इसको भी दे दिया square, और यहाँ भी square दे दिया, यहाँ भी square दे दिया, ठीक है, जो whole square था, वो सबको दे दिया, अच्छा पर एक चीज आप यहाँ आप गोर से देखो यह आपस में कट सकते हैं जैसे कि मैंने आपको एक चीज बताई पहले भी बता चुगा हूँ A-B का whole square is equal to B-A whole square तो इसलिए यह आपस में कट सकते हैं तो इनको काट दीजे अगर आप इनको आपस में काट देंगे तो यह आपका 10 square हो गया यह आपकी second equation और by 1 and 2 ठीक है? By 1 and 2 our given statement is proved जो given हमारी जो यह statement है यह proved हो जाता है तो यह आप लिख दो बुरा by 1 and 2 इसको अगर मैं नाम दे देता हूँ चलो थोड़ा सा बचा लेता हूँ इसको नाम दे देता हूँ x by 1 and 2 x is proved मैंने थोड़ा short में ऐसे कर दिया x is proved ठीक है?